आप लोग बोलते हैं मोदी नहीं तो कौन? अरे भाई, मोदी को आप चुन रहे हैं या हम चुन रहे हैं? कोई नहीं चुन रहा है। हम राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री का चुनाव नहीं करते हैं, हम अपने एमपी का चुनाव करते हैं। और हमारे जो एमपीज जीत के जाते हैं पाँच वो अपना सदन का नेता चुनते हैं, वो सदन का नेता प्रधानमंत्री होता है। तो ये बात समझ लीजिए।
ये भी सच है ना कि मोदी जी के चेहरे पर वोट मिल जाता
नहीं, देखिए, ये ये बात आपने सही कहा कि पिछले एक दो चुनाव में ऐसा हुआ है, लेकिन धोखा दिया ना, भारतीय जनता पार्टी का काम ही क्या है, धोखा देना।
2024 में क्या होने वाला है?
2024 में जो ये जो भाजपा की जो मंडली है ना, जो लोग देश को कमज़ोर करने वाले लोग हैं, जो जिन लोगों ने पिछले 10 साल के अंदर देश में बेरोज़गारी फैलाई है, जिन लोगों ने देश भर के अंदर जो है 10 साल के अंदर में सांप्रदायिकता फैलाई है, जिन लोगों ने देश की तमाम संपत्ति को अपने दोस्तों को दिया है, उनकी विदाई होने वाली है 2024 में। और ढोल नगाड़े के साथ उनको विदा किया जाएगा और उनको बता दिया जाएगा कि अब आपकी ज़रूरत इस देश को नहीं है और आप निकल जाइए। अब जो बोल रहे थे ना कि झोला लेके चले जाएँगे, उनको झोला लेके भगाया जाएगा, जाएँगे नहीं, खुद से जाने वाले लोग नहीं है ना, इनको भगाया जाएगा झोला लेके।
BJP का कहना है कि हम 300 सीटें ला रहे हैं।
नहीं तो उनका तो कहना तो कर्नाटका में भी था, कर्नाटका में तो बोल रहे थे कि हम तो टू थर्ड मेजोरिटी से आ रहे हैं, क्या हाल हुआ देखा ना आपने। हिमाचल में क्या हाल हुआ? अरे भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी, आज हम एक खबर देख रहे थे, उसमें एक पत्रकार कह रहे थे कि नड्डा ने कर दिया BJP का गड्ढा। ये मैं नहीं कह रहा हूं, मैं ऐसी अशोभनीय भाषा का इस्तेमाल नहीं करता हूं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के से जुड़े हुए लोग और उन्हीं के भाषा बोलने वाले पत्रकार एक खबर कर रहे थे कि नड्डा ने किया गड्ढा, हिमाचल भी हारे, कर्नाटका भी हारे। तो ये भारतीय जनता पार्टी के पतन का दौर शुरू हो चुका है और देश की जनता समझ गई है कि ये लोग देश को लूटने वाले लोग हैं। इन्होंने रेलवे बेचा, इन्होंने हवाई एयरपोर्ट बेचे, हवाई अड्डे बेच दिए, रेलवे को प्राइवेटाइज कर दिया। नशों की खेप देश के अंदर आ रही है, सत्तर हजार करोड़ का नशा अडानी के पोर्ट में जब्त होता है गुजरात में, कहाँ गया वो मालूम चला? उस पर कोई कार्रवाई हुई नहीं। लेकिन 10 ग्राम का कोकेन किसके पास पाया गया, इस पे पूरा प्राइम टाइम चलता है एक महीने तक। लेकिन तीन हजार के जी ड्रग्स कहाँ गया, इस पे कोई बातचीत नहीं होती है। बिस्कुट खरीदते हैं तीन रुपए का, उस पर भी टैक्स जाता है। पेट्रोल खरीदते हैं एक सौ दस रुपए का, उस पर भी टैक्स जाता है। तो हमारे आपकी कमाई को निकाल कर अडानी और अंबानी को दे दिया गया और देश उनके हाथ में सौंप दिया गया।
लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, भारत तो पहले से मजबूत हो रहा है, विश्व गुरु बनता हुआ जा रहा है।
यही मजबूत हो रहा है भारत के। उधर अरुणाचल साइड से चाइना आ रहा है, इधर कश्मीर हमारे हाथ से निकलता हुआ चला जा रहा है, चाइना अंदर देश के अंदर घुसा हुआ जा रहा है। स्मार्ट सिटी बना लिया है चाइना ने। मोदी जी ने कहा था कि देश के अंदर स्मार्ट सिटी बनाएंगे, देश के अंदर स्मार्ट सिटी मोदी जी ने नहीं बनाई, चाइना की आर्मी ने हमारे देश के अंदर घुसकर स्मार्ट सिटी का निर्माण कर दिया है। ऐसे ही देश मजबूत हो रहा है। अगर इसको देश को मजबूत होना कहते हैं तो बहुत बढ़िया बात है, उनके लिए देश मजबूत हो रहा है। लेकिन हमारे जो चश्मे से दिख रहा है वो ये दिख रहा है कि चाइना हमारी ज़मीन के ऊपर कब्जा कर चुका है। मणिपुर के अंदर जो हिंसा हो रही है, क्या इससे देश मजबूत हो रहा है? क्या नॉर्थ ईस्ट के स्टेट के अंदर जो लड़ाई चल रही है, आसाम की लड़ाई मिजोरम से, मिजोरम की लड़ाई मणिपुर से, इंटर स्टेट की जो लड़ाई चल रही है, ऐसा लग रहा है कि एक राज्य की पुलिस दूसरी राज्य की पुलिस को ऐसे मार रही है और ऐसे उनके ऊपर मुकदमा कर रही है, लगता है एक देश की पुलिस दूसरे देश के ऊपर करती हो। तो इससे देश मजबूत हो रहा है? इन्होंने तो देश को कमजोर कर दिया, नॉर्थ ईस्ट को बर्बाद कर दिया। आप देख लीजिए ना मणिपुर में क्या हो रहा है, हिंसा हो गई, दो महीने हो रहे हैं, हिंसा हो गई, वहां पर उन्होंने अब तक जो है अपने मुख्यमंत्री को नहीं बदला, आज तक प्रधानमंत्री वहाँ का दौरा नहीं किए। जिस दिन अमित शाह गृह मंत्री जाते हैं दौरा करने, उसके अगले ही दिन वहाँ पर फिर से हिंसा हो जाती है। किस तरह का पीस टॉक कर रहे हैं भाई? देश को कांग्रेस ने बनाया, कांग्रेस ने शांति स्थापित की, चाहे वो अरुणाचल प्रदेश के अंदर हो, कश्मीर के अंदर हो, चाहे वो सातों नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर हो, सब जगह शांति स्थापित करने का हम लोगों ने काम किया और उस शांति को भंग करने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया। चूंकि इनको तो अशांति से ही सब कुछ समझ में आता है, इनको लगता है कि लोगों को लड़ाते रहेंगे तो सब सही हो जाएगा, लेकिन अब लोगों को समझ में आ गया है कि बहुत लड़ा लिया, लोग समझ रहे हैं ना।
समझेंगे, लगता है आपको 2024 में?
कर्नाटका का रिजल्ट देखिए ना, हिमाचल का रिजल्ट देखिए, लोग समझ रहे हैं। और आने वाले पांच राज्य में चुनाव है, मध्य प्रदेश के अंदर देख लीजिए क्या सर्वे आ रहे हैं, राजस्थान का सर्वे देख लीजिए, छत्तीसगढ़ का सर्वे देख लीजिए, तेलंगाना का देख लीजिए, तो सब जगह तो समझ में आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी अपने ज़मीन को खो चुकी है और लोग इस बात को समझ गए हैं कि ये लोग चोर हैं, ये लोग भ्रष्टाचारी हैं, ये लोग धर्म के नाम पर सिर्फ उन्माद फैलाते हैं, धर्म के नाम पर लड़ा सकते हैं। कौन सा धर्म बोलता है लड़ाने के लिए? मैं तो रामायण भी पढ़ा हूँ, गीता भी पढ़ा हूँ, महाभारत भी पढ़ा हूँ, मुझे तो नहीं लगा कहीं पर नहीं दिखा। मैं कुरान भी पढ़ा हूं, बाइबल भी पढ़ा हूं, कहीं पे सब धर्म में शांति की बात की गई है। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि भगवान राम के नाम पर कभी आपको आ, आ, किसी समुदाय के व्यक्ति को मार दिया जाता है, कभी गाय के नाम पर मार दिया जाता है, कभी बकरे के नाम पर मार दिया जाता है, कभी इसलिए मार दिया जाता है कि आप दाढ़ी टोपी पहन के चल रहे हैं।
लगता है कि 2024 में राहुल गांधी पीएम बनेंगे?
देखिए, देश की जो आज की स्थिति है, वो स्थिति में निश्चित तौर पर यह हम लोगों को आभास हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी सरकार नहीं बना पाएगी और कांग्रेस के नेतृत्व में जो है एक मजबूत सरकार 2024 में इस देश को मिलने जा रहा है। और जहां तक मेरा मानना है, राहुल जी देश के सर्वमान्य नेता हैं और उन्होंने इस बात को साबित किया है कश्मीर से कन्याकुमारी से कश्मीर तक चलकर, और इस बात को बता दिया है कि वाकई देश की जनता उनको चाहती है। तो निश्चित तौर पर 2024 के अंदर हम एक मजबूत स्थिति में कांग्रेस को, राहुल जी को प्रधानमंत्री के तौर पर देखते हैं। वैसे हमारे हमारा जो सिस्टम है ना, इस बात को आप लोग भी समझिए। आप लोग बोलते हैं मोदी नहीं तो कौन? अरे भाई, मोदी को आप चुन रहे हैं या हम चुन रहे हैं? कोई नहीं चुन रहा। हम लोग अपना एमपी का चुनाव करते हैं। हमारे देश के अंदर जो लोकतंत्र है वो कैसा लोकतंत्र है? वो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी है, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी नहीं है। हम राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री का चुनाव नहीं करते हैं, हम अपने एमपी का चुनाव करते हैं। और हमारे जो एमपीज जीत के जाते हैं 543, वो अपना सदन का नेता चुनते हैं, वो सदन का नेता प्रधानमंत्री होता है। तो ये बात समझ लीजिए।
ये भी सच है ना कि मोदी जी के चेहरे पर वोट मिल जाता
नहीं, देखिए, ये ये बात आपने सही कहा कि पिछले एक दो चुनाव में ऐसा हुआ है, लेकिन धोखा दिया ना, भारतीय जनता पार्टी का काम ही क्या है, धोखा देना। धोखा दिया, लोगों को भ्रमित किया। आज जाके देख लीजिए, आप मधुबनी के अंदर घूमिए, दरभंगा के अंदर घूमिए, आप समस्तीपुर के अंदर घूमिए, आप पता कीजिए कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने क्या काम किया है, क्या विकास के काम किए हैं। तो बोलेगा अच्छा मोदी जी है ना वहाँ, हाँ? आपको चुने थे कि मोदी जी को चुने थे? आपको चुने थे क्षेत्र का विकास करने के लिए। आज मधुबनी की क्या हालत है?
है। ये बताइए कि मधुबनी लोकसभा से जो है अभी तक महागठबंधन का कोई चेहरा सामने नहीं आया है, चाहे वो सीट आरजेडी को जाए, जदयू को या फिर कांग्रेस को, इस पर क्या कहना चाहेंगे? आखिर कौन सा चेहरा है वो मधुबनी लोकसभा से?
देखिए, बिहार के अंदर 40 लोकसभा की सीटें हैं, महागठबंधन का स्वरूप सब लोगों को मालूम है कि JDU, RJD, Congress, CPI, CPML, CPM सब लोग एक साथ एकत्रित होकर चुनाव लड़ेंगे और एक फॉर्मेडेबल अलायंस है, बहुत मजबूत गठबंधन है। निश्चित तौर पर मधुबनी की जो लोकसभा रही है उस पर कांग्रेस हमेशा चुनाव लड़ती हुई आई है और जीती हुई भी आई है और कांग्रेस का परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया भी रहा है। पिछले चुनाव में किसी और पार्टी को टिकट दिया गया था यहाँ से और उसका क्या रिजल्ट हुआ आप लोगों ने देखा। तो मेरा ऐसा मानना है कि कांग्रेस पार्टी निश्चित तौर पर मधुबनी लोकसभा से एक मजबूत दावेदारी के तौर पर अलायंस में अपनी दावेदारी रखेगी कि भाई कांग्रेस की सीट जो है, मधुबनी की सीट जो है वो कांग्रेस पार्टी को मिलनी चाहिए।
कांग्रेस को सीट मिलती है तो मशकूर अहमद उस्मानी को यहाँ से खड़ा किया।
देखिए, ये तो पार्टी नेतृत्व का फैसला होगा। पार्टी नेतृत्व जिसको बोल देगी, गठबंधन जिसको टिकट देगी, हम तमाम लोगों को, हम तमाम लोगों को उसको मिलकर ईमानदारी और निष्पक्षता के साथ चुनाव लड़ाकर देश की संसद में भेजना है और उनसे डेवलपमेंट का काम करवाना है। और Maskoor Usmani Congress पार्टी के कार्यकर्ता हैं। अगर कांग्रेस पार्टी किसी को भी टिकट देती है या कांग्रेस पार्टी के अलावा किसी पार्टी को भी टिकट मिलता है तो हम लोग तो गठबंधन के सिपाही के तौर पर जो भी प्रत्याशी होगा उसको जो है लड़ाने का, उसको जिताने का, पार्टी अगर हमें मौका देगी तो ये पार्टी, पार्टी का निर्णय है। लेकिन अभी इन सब बात के बारे में कुछ भी करना,
कहीं ऐसा तो नहीं कि अगर कांग्रेस की जगह आरजेडी को मिल जाए टिकट तो मतलब कुछ हो जाए।
मैं यही बोल रहा था ना कि गठबंधन का क्या मतलब है। गठबंधन का यही मतलब है ना कि कुछ आपकी सुने कुछ हमारी सुने। अरे शादी विवाह जब होता है तो लड़की लड़के वालों के बीच में बहुत सारी बात होती है। वो बोलते हैं कि बारह तारीख को करेंगे तो वो बोलते हैं पंद्रह तारीख को करेंगे, तो एक रास्ता निकलता है कि चलिए चौदह तारीख को कर लीजिए। होता है कि नहीं होता है? ठीक है, बहुत तरह की बात होती है। तो गठबंधन जब दो लोगों का मिलन होता है या दो चार पांच लोग एक साथ बैठते हैं तो उसमें बैठ के कोई निर्णय हो जाता है। वो उसमें अभी समय है। ये बात कम से कम चार पाँच महीने बाद ही समझ में आएगी कि किस पार्टी को मिल रहा है, उसके बाद देखा जाएगा कि किस कैंडिडेट, कौन यहाँ से कैंडिडेट होगा। तो ये लंबे टाइम की बात है।
राहुल गांधी ने कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक पैदल यात्रा किया था और बिहार से होकर वो नहीं गुजरे हैं। लगता है कि इस यात्रा का, पैदल यात्रा का जो है असर बिहार में पड़ेगा। चालीस सीटों में कितना आएगा कांग्रेस?
देखिए, निश्चित तौर पर जब राहुल जी कन्याकुमारी से निकले और कश्मीर तक पहुंचे तो आप इसको ऐसे देख रहे हैं कि भाई यहाँ से वहाँ चल दिए, नहीं, उसका इंपैक्ट पूरे देश भर में पड़ा, पूरे देश भर में पड़ा।
बिहार में भी पड़ेगा।
और बिहार में तो चुनाव नहीं हुआ ना, अब चुनाव के बाद ही ना इंपैक्ट आप लोग कैलकुलेट कीजिएगा। अब हिमाचल से एक दिन क्रॉस किए तो सरकार बन गई, कर्नाटका से चौदह दिन उन एरिया से क्रॉस किए तो वहां सरकार बन गई, ठीक है। तो ऐसा आप तो सिर्फ यही कैलकुलेट करेंगे जहां जहां क्रॉस किए वहां वहां क्या हुआ, ऐसा नहीं है। पूरे देश भर में उसका जो है एक बहुत एक अंडर करंट है, बहुत बड़ी चर्निंग है जो लोग महसूस कर रहे हैं, लेकिन आप लोग और या बहुत सारे मीडिया के साथी हैं उसको दिखाना नहीं चाहते हैं। आप लोग अल्टरनेटिव मीडिया, आप लोग बहुत सारी चीज़ दिखा भी देते हैं, लेकिन जो मेन मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया, वो दिखाना नहीं चाहती है। अभी दस दिन पहले राहुल जी आए हुए थे, पंद्रह दिन पहले महागठबंधन की बैठक थी तेईस तारीख में, तो आपने देखा कि पटना किस तरह से जो है सज गया था राहुल जी के मान सम्मान में उनको स्वागत करने के लिए। कितना लोग वहां पे पहुंचे, पूरे बिहार भर के कांग्रेस के लोग पहुंचे और सदाकत आश्रम में उनका संबोधन हुआ। मात्र पच्चीस तीस मिनट के लिए आए, लेकिन आप देखें कि कितना बड़ा प्रोग्राम हुआ। तो निश्चित तौर पर पूरे देश भर में लोकप्रियता राहुल जी की बढ़ी है और वो बढ़ती ही जा रही है, निरंतर बढ़ रही है और उसका रिजल्ट जो है वो बिहार के अंदर भी लोकसभा चुनाव में होगा। और बहुत अच्छा रिजल्ट होगा और बिहार में गठबंधन बहुत मजबूत है और मजबूती के साथ काम कर रहा है। उसका रिजल्ट हम लोग चौबीस विधान, चौबीस के लोकसभा चुनाव में जो है हम लोग को देखने को मिलेगा।